हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सॉल्व करेंगे class seven chapter ten practical geometry की Exercise 10.2 का क्वेश्चन नंबर टू। इसमें आपको एक equilateral triangle कंस्ट्रक्ट करना है और हम मान लेते हैं कि हम जो ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, क्योंकि इसमें आपको साइड्स नहीं दे रखी, वो कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं हम ट्रायंगल एबीसी और इक्विलेटरल है तो उसकी सारी साइड्स इक्वल हो जाएंगी क्योंकि आपको एक साइड दे रखी है। तो इसकी sides A B is equals to B C is equals to A C या सी ए, आप जो भी लिखना चाहते हो, ये हो जाएंगे आपके पास 5.5 सेंटीमीटर। आपको सबसे पहले क्या करना है, ओके, हमने अपना रूलर लिया एंड इस पे आपने ड्रॉ किया 5.5 सेंटीमीटर एंड ज़ीरो से स्टार्ट होना चाहिए आपका, तो ज़ीरो से स्टार्ट कर देते हैं, ज़ीरो से, एंड ये जाएगा आपका 5.5 तक, 5.5, ओके, 5.5 सेंटीमीटर तक, ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, इसका नेमिंग कर दिया हमने ए बी एंड ये है हमारे पास कितना, 5.5 सेंटीमीटर। अब आपको रूलर तो ले लिया लेकिन साथ में कंपास और लेना है एंड कंपास का क्या करना है हमें, कंपास पे मेजर करेंगे हम 5.5, कितना, 5.5, ओके, ये हमारे पास 5.5 हो गया एंड ये ए पे रख के आर्क लगाना है एंड बी पे रख के आर्क लगाना है। ये ए पे रखा और हमने आर्क लगा दिया, ओके, एंड सेम बी पे रखना है एंड आर्क लगाना है, ये रखा। तो जहां पे ये दोनों मीट होंगे दैट पॉइंट इज सी, जहां पे ये दोनों आर्क कट कर रही हैं एक दूसरे को, that point is C and with the help of ruler we will join A C and B C. हम क्या करेंगे, रूलर के हेल्प से ए सी को और बी सी को ज्वाइन कर देंगे। ओके, इनको ज्वाइन करते टाइम थोड़ा ध्यान रखना है कि ये बिल्कुल हमारे जो रूलर है वो बिल्कुल ठीक रखा रहे, नहीं तो अदरवाइज हमारी लाइन गलत ड्रॉ होगी तो हमारे पास जो क्वेश्चन होगा वो भी गलत ड्रॉ हो जाएगा, जो वो भी गलत बन जाएगा हमारे पास क्वेश्चन भी, है ना। ओके, ये हमने ज्वाइन कर लिया A C. Now in the same way we will join B C. हम क्या करेंगे, बी सी को भी इसी तरीके से ज्वाइन कर लेंगे। एंड जब हम बी सी को ज्वाइन करेंगे, after joining B C, B C को ज्वाइन कर दिया हमने, तो हमें एक ट्राइंगल मिल जाएगा, that triangle is A B C and this is our required triangle and इसकी सभी साइड्स कितनी है, 5.5 सेंटीमीटर। एंड अगेन इसके स्टेप्स आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। Thank you.